Good morning. Welcome to jkicc. My name is Pooja and I'm here to teach you daily current affairs. So without getting a further ado, let's get started with the first news of the day is Bhima Koregaon battle. तो ये जो बैटल है ये इसका हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है। जैसे आप इस पिक्चर में देख रहे हैं तो आपको ये एक पिलर दिख रहा है, ठीक है। तो पहले मैं सबसे पहले बात करती हूँ कि ये न्यूज़ में क्यों है। तो ये न्यूज़ में क्यों है ये मैं थोड़ी देर में आपको मैं बात करूंगी। तो आपके लिए एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से क्या इंपॉर्टेंट है? आपके लिए एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है ये भीमा कोरेगांव बैटल। भीमा कोरेगांव बैटल जो थी ये लड़ी गई किसके बीच में? भीमा कोरेगांव, भीमा कोरेगांव गांव है कहाँ पे? इन डिस्ट्रिक्ट पूना, कहाँ पे? महाराष्ट्र में। इसका एक जो है स्ट्रॉन्ग दलित कनेक्शन है। कैसे? क्योंकि ये जो बैटल थी ये लड़ी गई between the Dalit people and the Peshwa forces. और दलित पीपल जो थे ये किसकी तरफ से लड़ रहे थे? ये ब्रिटिशर्स की तरफ से लड़ रहे थे। और पेशवा की फोर्सेस जो थी, पेशवा आपको पता है कौन है? मराठास हैं। पेशवा की फोर्सेस की तरफ से कौन लोग लड़ रहे थे? अपर कास्ट के लोग लड़ रहे थे, ठीक है। तो ब्रिटिशर्स की साइड कौन था? दलित। एंड जो पेशवा की साइड कौन था? अपर कास्ट। तो ये बैटल कब लड़ी गई? जनवरी 1 1818। तो आपसे पेपर में ये क्वेश्चन डायरेक्ट आता है कि भीमा कोरेगांव जो बैटल है ये कब लड़ी गई, कौन से ईयर में लड़ी गई? तो ये लड़ी गई 1818 में। And between whom? Between the forces of British and the Peshwas. तो ब्रिटिश के साइड से कौन लड़ रहा था? ब्रिटिश के साइड से दलित लोग लड़ रहे थे और पेशवा की साइड से अपर कास्ट के लोग। The British army comprises mainly of Dalit. British army की तरफ से कौन थे? दलित लोग थे, दलित सोल्जर थे for the upper caste dominated Peshwa army, ठीक है। The British troops defeated the Peshwa army. तो जो ब्रिटिश ट्रूप्स थे, जो दलित सोल्जर थे, उन्होंने जो अपर कास्ट के लोग थे जो पेशवा की तरफ से लड़ रहे थे उनको जो था इस बैटल में डिफीट कर दिया। तो, तो जो ये विक्ट्री है has seen as a win against caste based discrimination and operation and persecution of the Mahar Dalits, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं जो बी आर अंबेडकर थे वो भी कौन सी कम्युनिटी से थे? महाड़ दलित थे वो भी, ठीक है। तो इसीलिए आपका जो हिस्टोरिकल इस जो बैटल का इंपॉर्टेंस क्यों है, क्योंकि ये आपको पता ही है जो आज के टाइम पे जो रिजर्वेशन दी जाती है वो socially and economic educationally backward लोगों को दी जाती है। तो ये जो दलित कम्युनिटी थी इनके साथ हिस्टोरिकली बहुत जो है इनका इनके इनके साथ एक्सप्लॉयटेशन हुआ। तो तो ये बैटल जो है ये विक्ट्री मानी जाती है किसकी? दलित कम्युनिटी की ओवर the upper caste. तो इसीलिए इसका हिस्टोरिकल जो इंपॉर्टेंस है वो बहुत ज्यादा है। ठीक है, the victory in the battle over Peshwa gave Dalit a moral victory, a victory against caste based discrimination and oppression and sense of identity. However जो डिवाइड एंड रूल पॉलिसी थी ब्रिटिशर्स की, उन्होंने बहुत ज्यादा जो दरारें जो थी पैदा करी किसके बीच में? इंडियन सोसाइटी के बीच में, जो हमें आज भी देखने को मिलती हैं। कैसे? In the way of excessive caste and religious discrimination which needs to be checked keeping in mind the tenets of the constitution. तो वाई बात आती है, why Bhima Koregaon is seen as the Dalit symbol? क्यों? The battle has come to be seen as a symbol of Dalit pride because जो लार्ज नंबर ऑफ जो सोल्जर थे इन द कंपनी फोर्स में, वो कौन थे? महार दलित से। ठीक है, सिंध द पेशवास जो थे, जो पेशवाज की साइड्स पे कौन लड़ रहे थे? ब्राह्मण्स। ब्राह्मण्स लड़ रहे थे। तो ब्राह्मण्स को क्या देखा जाता था? Were seen as the oppressors of the Dalit. The victory of the Mahar soldiers over the Peshwa force is seen as the Dalit assertion. इसीलिए जो है इसका इतना ज्यादा हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस है। तो फर्स्ट जनवरी 1927, जनवरी फर्स्ट 1927 में बी आर अंबेडकर यहाँ पे विजिट करते हैं। इस ये जो मेमोरियल, मेमोरियल आप देख रहे हो, ये इसको कंस्ट्रक्ट करते हैं, जहां इस मेमोरियल पे किन किन का नाम लिखा है, जो भी लोगों ने इस बैटल में अपनी जानें गंवाई, उन जो है, अ, फाइटर्स का यहाँ पे जो है नाम जो है यहाँ पे देखने को मिलता है। The man who fought in the battle of Koregaon were the Mahars, and the Mahars किस-, किसको बोला जाता था? महार्स आर द अनटचेबल। तो इसीलिए ये जो बैटल है आपके हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस रखती है, क्योंकि ये जो दलित कम्युनिटी है इनको ये सेंस ऑफ प्राइड देती है, इनको प्रेस्टीज देती है कि हमने भी जो है अपर कास्ट के अगेंस्ट जो है एक बैटल जो है वो जीती है। इसीलिए ये, अ, न्यूज में बात आती है कि न्यूज में ये क्यों थी, क्योंकि जो ऑफिस है किसका, higher commissioner for the human rights, एक human right, UN human rights का जो ऑफिस है, उन्होंने बोला है has called for release of Bhima Koregaon activist. क्यों? इशू क्या था? भीमा कोरेगांव जो था वो एक जनवरी, कब? फर्स्ट जनवरी 2018 में कितने साल हो गए? दो, दो सौ साल, ट्वें-, टू हंड्रेड एनिवर्सरी मनाई गई किसकी? भीमा कोरेगांव बैटल की। तो इसमें इवेंट एक ऑर्गेनाइज किया गया कि हम सेलिब्रेट करेंगे the victory of the British army which included a large number of Mahars against Peshwa Bajirao second army. तो इसमें क्या था, जितने सेवरल कुछ ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट थे जिसमें जिनका नाम है कुल Sudha Bharadwaj, Varavara Rao and Gautam Navlakha were arrested during the course of investigation. तो इस दौरान जो था ये आपको देखने को मिला था। तो अब जो United Nation human rights commission है वो कह रही है कि जो एक्टिविस्ट को अरेस्ट किया गया है उनको अब निकाल दिया जाए।
तो मैं बात करती हूँ किसकी? Office of the Higher Commissioner of Human Rights की। ये क्या है? Is the leading UN entity on human rights. It is mandated to inter alia protect and promote all human rights and to conduct necessary advocacy in that regard. ये एस्टैब्लिश कब हुई थी? यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने एक रेजोल्यूशन पास किया था। उस रेजोल्यूशन का क्या नाम है? Forty five, forty eight slash one forty five resolution. ठीक है, तो इसीलिए ये जो है इतना हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस जो है रखती है। क्यों रखती है? क्योंकि, अ, ये जो है एक सेंस ऑफ प्राइड देती है किसको? दलित कम्युनिटी को। तो अब हम चलते हैं सेकेंड न्यूज की ओर, भावना कंत। सो, सबसे बड़ी पहली बात आती है who is Bhavna Kant. Bhavna Kant कौन है? Flight lieutenant Bhavna Kant is set to become the first woman fighter pilot took part in the Republic Day parade. ये पहली इंडिया की वुमेन फाइटर पायलट है जिसने रिपब्लिक डे परेड पे जो है पार्टिसिपेट किया है। She will be the part of India Air Force Tableau that will showcase mocks up of the light combat aircraft, light combat helicopter and the Sukhoi 30 fighter plane. तो आपको रिपब्लिक डे परेड में आपने देखा होगा कि डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स के या डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन के टेबुला आपको देखने को मिले थे। तो इंडियन एयरफोर्स के टेबुला में जो भावना कंत थी ये पहली वुमेन फाइटर हैं जिन्होंने जो है इस रिपब्लिक डे परेड में पार्टिसिपेट किया है। ये air force, Indian air force टेबुला को इन्होंने शोकेस किया है और उस टेबुला में क्या-क्या शोकेस किया गया? Light combat aircraft, light combat helicopter and Sukhoi 30 fighter plane. So she is currently posted at an airbase in Rajasthan where she flies the MiG-21 Bison fighter plane. तो अभी ये इनकी पोस्टेड कहाँ पे है? राजस्थान पे है। वहां पे MiG-21 Bison fighter plane को चलाती हैं। Kant is also one of the first women fighter pilots in the Indian Air Force. ठीक है, तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पहली जो फीमेल हैं जिन्होंने इंडियन, अ, रिप-, इंडिया के रिपब्लिक डे परेड में पार्टिसिपेट एज अ, एज अ बतौर किसके फीमेल फाइटर पायलट जो है वो पार्टिसिपेट किया है। Let's move to the next news of the day is National Voters Day. तो अभी जो है 11वां नेशनल वोटर्स डे जो है वो सेलिब्रेट किया गया कब? 25 जनवरी 1921 को। तो इस ईयर की थीम क्या थी? Making our voters empowered, vigilant, safe and informed. तो आपसे जो है पेपर में पूछा जाता है कि नेशनल वोटर्स डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, तो ये कब सेलिब्रेट किया जाता है? 25 जनवरी को। तो अभी जो हमने रिसेंटली सेलिब्रेट किया है वो कौन सा नेशनल वोटर्स डे सेलिब्रेट किया है? वो इलेवेंथ है। The National Voters Day has been celebrated on January 25th every year since 2011. तो ये पहली बार कब मनाया गया? 2011 में, all across the country to mark the foundation day of Election Commission of India.
ठीक है, कब इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का जो फाउंडेशन डे है वो कब होता है? ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी 1950 को ही होता है। तो इसी दिन जो, इसी दिन को हम क्या सेलिब्रेट करते हैं? National voters day. तो आपका एग्जाम में जो है सीधा सीधा क्वेश्चन बनता है कि जो हमारा नेशनल वोटर्स डे है वो कब सेलिब्रेट होता है और जो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी है हमने इसको क्यों चूज किया है। ठीक है, Let's move to the sec-, uh, uh, fourth news of the day is Bodoland Territorial Region Agreement. तो ये मैं थोड़ी देर में बात करूंगी कि ये बोडोलैंड टेरिटोरियल रीजन है क्या। तो ये न्यूज में क्यों था? न्यूज में इसलिए था क्योंकि असम ने सेलिब्रेट किया है पहला एनिवर्सरी किसका? Of the historic Bodoland territorial region agreement. तो पहली एनिवर्सरी सेलिब्रेट की गई है बाय the Assam government. ठीक है, किसकी? हिस्टोरिक बोडोलैंड टेरिटोरियल रीजन की। तो बीटीएडी क्या है? बेसिकली ये डिस्ट्रिक्ट है जो स्प्रेड होता है चार डिस्ट्रिक्ट में। तो कौन-कौन से आपको जो है आपको बोडोलैंड टेरिटरी के चार डिस्ट्रिक्ट जो हैं वो आपको टिप्स पे होने जा-, होने चाहिए, क्योंकि आपको एग्जामिनेशन में सीधा-सीधा डायरेक्टली क्वेश्चन आ सकता है कि, uh, which of the following are the part of the Bodoland territorial region agreement. तो कौन-कौन से डि-, uh, डिस्ट्रिक्ट हैं वो? वो हैं कोकराझार, चिरांग, बक्सा एंड उदलगिरी। तो ये चार डिस्ट्रिक्ट हैं। आप देख रहे हो कि कैसे ब्रह्मपुत्रा पास हो रही है असम से। तो ये पूरा रीजन कौन सा है? असम का। ठीक है, असम का रीजन है ये। तो वो चार डिस्ट्रिक्ट आपको पता होना चाहिए, क्या नाम है उन चार डिस्ट्रिक्ट्स का? कोका, कोकराझार, चिरांग, बक्सा एंड उदलगिरी। तो ये जो है सिग्निफिकेंस क्या है इसका? The, the signing of the agreement ended the 50 year old Bodo crisis. इस एग्रीमेंट को साइन करने से 50 साल का जो बोडो जो क्राइसिस थे वो खत्म हो गए। ठीक है, तो इसीलिए ये इसका इतना इम्पोर्टेंस हमारी हिस्ट्री में जो है वो देखने को मिलता है। तो एक ये एग्रीमेंट था, इस एग्रीमेंट में क्या था? As per the agreement villages dominated by the Bodos. पहली बात तो who are Bodos? Bodos क्या है? एक ट्राइबल कम्युनिटीज है, कहाँ की? असम की। ठीक है, तो अगर कोई विलेजेस हैं जो डोमिनेट किए हैं बोडोस ने, that were presently outside the BTAD would be included. अगर कोई बोडोस कम्युनिटी है जो इन डिस्ट्रिक्ट्स में नहीं है, इन, इन, अ, डिस्ट्रिक्ट्स के विलेजेस में नहीं है, तो वो भी इंक्लूड किए जाएगी। और नॉन बोडो पॉपुलेशन अगर वो इन डिस्ट्रिक्ट्स में है तो वो एक्सक्लूड किए जाएगी इस ट्रिटी से। The member, uh, the memorandum of settlement says that the criminal cases registered against the members of NDFB, National Democratic Front of Bodoland factions, for non-heinous crimes shall be withdrawn by Assam government. अगर एक वहां पे एक फोर्स बनी थी जिसका नाम था non democratic front of Bodoland करके, ठीक है, उन्होंने अगर कोई नॉन हीनियस क्राइम किए हैं तो उनको जो है उनको, उनके अगेंस्ट जो केसेस विड्रॉ किए जाएँगे, अगर किसी ने हीनियस क्राइम किए हैं तो उनके अगेंस्ट जो विड्रॉ केसेस हैं वो विड्रॉ नहीं किए जाएँगे। And the families of those killed during the Bodo movement would get 5 lakh rupees each. तो एक स्पेशल डेवलपमेंट पैकेज दिया गया 1500 करोड़ का सेंटर के द्वारा, किसके लिए? For the development of the Bodo areas. तो एक कमेटी बनाएगी, वो कमेटी डिसाइड करेगी the exclusion and inclusion of new areas in the Bodoland agreement. Subsequent to this alteration, the total number of assembly seats will goes up to 60 from the existing 40. तो अभी जो है बोडोलैंड की टेरिटरी कितनी है? 40 है। तो बाद में जो है इसको बढ़ा के, बाद में इसको बढ़ा के कितनी कर दी जाएगी? 60 कर दी जाएगी। और जिनकी जो फैमिलीज हैं, जो इस फैमिली यहाँ पे मारी गई, जिनकी, उनको 5 लाख रुपीस ईच जो है वो मिलेंगे। ठीक है, एक स्पेशल डेवलपमेंट पैकेज कितने करोड़ का? 1500 करोड़ का। ठीक है, तो कमेटी क्या डिसाइड करेगी? Exclusion and inclusion of new areas. इसीलिए ये जो है, अब बोडोलैंड डिस्प्यूट जो है ये पहली बार जो था ये कब अराइज हुआ? ये डिस्प्यूट अराइज हुआ है 1966, 1967 में। The demand for a separate state called Bodoland was raised under the banner of the Plain Tribal Council of Assam, जो क्या थी, एक पॉलिटिकल आउटफिट थी। तो 1987 में ऑल बोडो स्टूडेंट यूनियन, उन्होंने इस डिमांड को रिन्यू किया। उन्होंने बोला कि असम को जो है वो डिवाइड किया जाए 50-50 पे। ठीक है, the unrest हुआ फिर उस, असम में 1917 से, 1979 से लेके 85 तक। उससे क्या हुआ, असम अकॉर्ड हुआ। असम अकॉर्ड ने क्या किया, एड्रेस किया किसको, सारी डिमांड्स को। किसकी डिमांड्स को? Of the protection and the safeguard for the Assamese people, leading the Bodos to launch a movement to protect their own identity. ठीक है, तो इसीलिए जो है ये बोडोलैंड जो एग्रीमेंट है ये हिस्टोरिकल क्यों इंपॉर्टेंट है, ये कब साइन हुआ, और इस most of the like important question जो इसमें से बनता है वो इसकी टेरिटरीज बनती हैं, इसके डिस्ट्रिक्ट्स बनते हैं कि कौन कौन से इसमें डिस्ट्रिक्ट्स इंक्लूडेड है, और एग्रीमेंट कब साइन हुआ, बिटवीन which government sign हुआ, अगर थर्ड पार्टी उसमें कौन थी, तो ये सब जो है आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो let's move to the next news. Birds of the Sundarban biosphere reserve. ठीक है, एक जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, एक जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट पब्लिश की गई है। ठीक है, किसके लिए report? Birds of the Sundarban biosphere reserve. तो पहला क्वेश्चन इससे बनता है कि सुंदरबन बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो कौन सी स्टेट में है?
इस रिपोर्ट में the report not only documents the avifauna of the Sundarbans, avifauna मतलब बर्ड्स, ठीक है, but also serve as a comprehensive photographic field guide with detailed distribution and locality data for all the species from the region. The Indian Sundarbans, which is a part of the largest mangrove forest in the world. तो एक क्वेश्चन आपका यहाँ से भी बन रहा है कि which is the largest mangrove forest of the world, तो क्या है उसका आंसर? सुंदरबन। तो Sundarban is home to the 428 species of the bird. ठीक है, तो ये एक पब्लिकेशन की गई है किसके द्वारा? जूलॉजिकल सर्वे के द्वारा। ठीक है, तो इसका क्या मतलब है कि इंडियन सुंदरबन में जो पार्ट है लार्जेस्ट मैनग्रोव फॉरेस्ट का वर्ल्ड में is home to 428 species of the bird. इसका मतलब है that one in every third birds in the country is found in the unique इस इकोसिस्टम। तो कुछ बर्ड्स के नाम हैं, कौन कौन से बर्ड्स जो हैं सिर्फ यहाँ देखने को मिले हैं। एक नाम है masked, M A S K E D, masked finfoot, ठीक है, एंड फिश आउल। ये कुछ बर्ड्स के स्पीशीज हैं जो सिर्फ और सिर्फ सुंदरबन से रिकॉर्ड किए गए हैं। The area is home to 9 out of 12 species of kingfisher found in the country as well as rare species such as Goliath heron and the spoon billed sand piper. तो ये कुछ बर्ड्स हैं जो हमें देखने को मिलते हैं। तो अब मैं बात करती हूँ सुन-, इंडिया के सुंदरबन की। तो ये कितने किलोमीटर एरिया कवर करता है? Forty two hundred square kilometre area को ये कवर करता है, जिसमें सुंदरबन टाइगर रिजर्व भी है। और सुंदरबन टाइगर रिजर्व ही सिर्फ कितने किलोमीटर में है? 2585 स्क्वायर किलोमीटर में है। And it is home to about 96 royal Bengal tigers. तो हमें जो है इंडियन सुंदरबन में कितने बंगाल टाइगर्स देखने को मिल रहे हैं? 96, as per the last census which was held in 2020। तो सुंदरबन जो है it is a world heritage site and Ramsar site as well. तो ये वेटलैंड साइट है जो डेजिग्नेट की गई है as of, as to be the international importance. It is also home to a large number of rare and globally threatened species such as critically endangered non northern river terrapin, ठीक है, the endangered Irrawaddy dolphin and the vulnerable fishing cat. ये सब हमें वहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो फोना स्पीशीज सुंदरबन में कितनी है? 2626 and 90% of the country mangroves variety जो है हमें यहाँ पे देखने को मिलती है। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए कि कौन सी स्टेट में सबसे ज्यादा जो सुंदरबन हमें देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर जो है लिख के बताइए।
Next news is C S R, C S I R SAMERI unveils India first ever aqua rejuvenation plant. तो इंडिया का पहला first ever waste water treatment technology model which purifies waste water for irrigation farming purposes. तो पहला इंडिया का जो वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट जो प्लांट जो बनने जा रहा है, एक्वा रेजुविनेशन प्लांट जो प्यूरिफाई करेगा वाटर को किसके लिए, for irrigation and farming purpose के लिए। तो वो जो है it facilitate an organic farming model through treated waste water. तो ये क्या फैसिलिटेट कर रहा है, ऑर्गेनिक फार्मिंग मॉडल को। Aqua rejuvenation plant is an integrated waste water rejuvenation model which has 6 stage purification profile, ठीक है, for comprehensive treatment of waste water. तो सी एस आई आर या central mechanical engineering research institute Durgapur ने अनवील किया है पहला अपना वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट टेक्नोलॉजी जो क्या प्यूरिफाई करेगा वेस्ट वाटर, वाटर को जो इरिगेशन और फार्मिंग पर्पसेस के लिए यूज होगा। So it facilitate an organic farming model through treated waste water. तो की टेक अवेज क्या है, एक्वा रेजुविनेशन प्लांट जो है ये integrated water, waste water rejuvenation model है जिसकी 6 स्टेजेस हैं वाटर को प्यूरिफाई करने के लिए, ठीक है। तो ये अप्रोक्सीमेटली कितने वाटर को प्यूरिफाई कर सकता है, 24,000 लीटर ऑफ पानी को जो ये है, अ, रिजुविनेट कर सकता है, ठीक है। और वो पानी जो है वो सफिशिएंट होता है almost 4 acres of agriculture land के लिए, ठीक है। The use filtration media have been specifically developed to handle Indian sewage water parameters and based upon the geographical variation they may be modified, ठीक है। इस सिस्टम के ड्यूल बेनिफिट हैं, क्या बेनिफिट हो सकते हैं? While the treated water is being used for irrigation purposes, the filter sludge generated is also utilized as the manure या फर्टिलाइजर। जो पानी जो है जो रेजुविनेट हो गया, जो फिल्टर्ड हो गया, उसको हम इरिगेशन पर्पसेस के लिए यूज कर सकते हैं, और जो लास्ट में जो स्लज बच जाती है उसको हम किसके लिए यूज कर सकते हैं, उसको हम किसके लिए यूज कर सकते हैं, उसको हम यूज कर सकते हैं for manure as well as fertilisers के लिए, ठीक है। तो जो, अ, बायोचार जो हम प्रिपेयर करेंगे, जो हम बायोचार किससे प्रिपेयर करेंगे, from dry leaves falling in autumn session is also used for mixing in soil as it reduces the water requirement of irrigation, thus saving precious water. तो इसका क्या है, ड्यूल पर्पस है। One purpose is for irrigation facilities and other purpose is for जो इसका हम बास-, बाद में जो स्लज बचता है उसको हम एज अ मैन्योर या फर्टिलाइजर की तरह यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए जो पहला सी एस आई और समेरी जो इंस्टीट्यूट है इन्होंने इसको जो है वो रिवील किया है। नाउ अब हम बढ़ते हैं, the first question of the day is national tourism day is celebrated on which year.
ठीक है, national tourism day is celebrated on which day every year? तो कब है वो? 25 जनवरी को नेशनल टूरिज्म डे को जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है। तो नेशनल टूरिज्म डे का सिग्निफिकेंस क्या है? National tourism day important is plain and simple. This is celebrated to highlight the importance of tourism in India. Tourism impact करते हैं इंडिया के इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट को। India being a country of diverse geography, culture, heritage, history and festival becomes a prime attraction for travellers from around the world. ठीक है, तो इसकी जो नेशनल टूरिज्म डे की जो थीम थी वो क्या थी? थीम फॉर 2021 is देखो अपना देश। Second question is the annual event of Bharat Parv is organized in the last week of January by which ministry? तो कौन सी मिनिस्ट्री ने एक एनुअल इवेंट था जिसका नाम था भारत पर्व, तो कौन सी मिनिस्ट्री ने इसको जो है ऑर्गेनाइज किया है? मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने। ठीक है, ये भारत पर्व क्या है, पर्व क्या है? ये एनुअल इवेंट है जो सेलिब्रेट करता है स्पिरिट ऑफ इंडिया को and is being organise on a virtual platform को। कोविड के चलते इस बार इसको वर्चुअल प्लेटफॉर्म पे जो था इनॉग्रेट किया गया, तो इसको इनॉग्रेट किया गया by the ministry of tourism. Next question is recently India's longest road arch bridge, क्या नाम है उस ब्रिज का? Wahrew bridge inaugurated in which state? तो वो जो है मेघालय में इस ब्रिज को इनॉग्रेट किया गया। आर्क ब्रिज क्या होता है? ये ब्रिज है तो ऐसी इसकी आर्क होगी उस ब्रिज की, तो ये ब्रिज जो है वो, अ, मेघालय जो स्टेट है वहां पे ये इनॉग्रेट किया गया। ठीक है, लॉन्गेस्ट रोड आर्क ब्रिज है ये। तो आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है कि मेघालय की कैपिटल क्या है। मेघालय मैं आपको बता देती हूँ, is a state in north east. ठीक है, तो ये मेघालय फॉर्म हुआ था by carving out two district from the state of Assam. एक था यूनाइटेड खासी हिल्स और जंतिया हिल्स और गारो हिल्स। ठीक है, तो आपको कैपिटल आप मुझे मेघालय की कमेंट सेक्शन में लिख के बताना है कि मेघालय की जो कैपिटल है वो कौन सी है। Last question is national migration support portal जिसका नाम है Shram Shakti recently launch by which ministry. कल की मैंने आपको जो क्लास थी, जो करंट अफेयर्स का सेशन था, उसमें मैंने आपको बताया था श्रम शक्ति पोर्टल के बारे में, ये किस किस के बीच में साइन हुआ है। तो एक तो ये साइन हुआ था ministry of tribal affairs and किसके बीच में? गवर्नमेंट ऑफ गोवा के बीच में। तो ये कुछ क्वेश्चंस है, वन लाइनर क्वेश्चन आपके jkicc के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रखते हैं, इनफैक्ट फोर्थ क्लास के लिए भी। तो आपको क्या है, वन लाइनर अच्छे से पढ़ने हैं और ये जो न्यूज है इन्हीं न्यूज से ये वन लाइनर क्वेश्चन निकलते हैं, तो आपको ये न्यूज भी रेगुलरली फॉलो करनी है। तो आप जो है इसके नोट्स भी साथ साथ में बना सकते हैं, which will be very helpful for you in the examination days. So that's all for today, thank you.